तो उसके लिए सेकंड स्टेप है, देखिएगा मैं क्लिक कर रहा हूँ कितना जल्दी हो जाएगा। मैंने इसे डबल क्लिक किया, अब रिप्लेस फुटेज को बड़ा कर रहे हैं, देखिए लगभग लगभग पाँच सेकेंड में ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे तैयार हो गया।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech channel.
दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी वीडियो क्लिप से इमेज या फोटो को कैसे निकालें और उसे फोटोशॉप की सहायता से कैसे एडिट करें तथा साथ ही साथ इडियस के अंतर्गत उसे क्लोजअप के रूप में कैसे उपयोग करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, इसके पहले वाली जो हमने वीडियो बनाई थी उसमें हमने बताया था किसी भी वीडियो क्लिप से किसी भी इमेज को या किसी भी फ्रेम पर किसी भी इमेज या फोटो को कैसे ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस स्पेशल वीडियो में हम सीखने वाले हैं इडियस के अंतर्गत उस वक्त इसकी आवश्यकता पड़ती है जब फोटोग्राफर या वीडियोग्राफर द्वारा क्लोजअप नहीं लिया जाता है किसी भी तरह के इवेंट में, तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है जब वीडियो की एडिट की जाती है, खास करके उस टाइम जब वेडिंग की वीडियो होती है। क्योंकि पूरी वेडिंग की वीडियो जो होती है डिपेंड होती है क्लोजअप पर, और क्लोजअप नहीं हो तो पूरी की पूरी वेडिंग वीडियो बेकार होती है। समझ में नहीं आता है कि उसको कहाँ से लगाया जाए। तो उसका भी सोल्यूशन है, जहाँ फोटो मिले ही ना तो कैसे करेंगे, वो भी सोल्यूशन है। अगर जो वो जानकारी आपको चाहिए तो इसी वीडियो में कमेंट करके हमें बताइएगा, उसके बारे में भी हम आपको नॉलेज दे देंगे। लेकिन फिलहाल आज का हमारा मेन पॉइंट है कि अगर जो किसी भी वेडिंग के अंतर्गत फुटेज नहीं लिया गया हो तो फुटेज हम कैसे निकालें और उसे फोटोशॉप में कैसे बनाएं, क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी और उसे कैसे बनाएंगे और फिर से उसे इडियस में हम कैसे इंपोर्ट कराएंगे और उसका क्लोजअप तैयार करेंगे। तो फिर चलिए अभी आप स्क्रीन पर हमारे देख रहे हैं कि हमने इडियस सॉफ्टवेयर पहले से ओपन करके रखा हुआ है और ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट यहाँ पर मैंने बना के रखा है, मीन्स कि एक वेडिंग की पूरी की पूरी क्लिप को हमने रेडी करके रखा है। तो सबसे पहले अभी देखेंगे तो हमारा प्ले लाइन जो है तिलक समारोह के सामने है और यहाँ पे देखेंगे बॉय के सर पर देखेंगे तो टॉवेल लगी हुई है। चूँकि हम जब भी वेडिंग प्रोजेक्ट के अंतर्गत काम करते हैं तो अक्सर लड़के की जो इमेज होती है या वीडियो क्लिप होती है वो टोपी के साथ होती है जो विवाह में पहना जाता है। तो तिलक में कहीं-कहीं नहीं दिया जाता है और कहीं-कहीं दिया जाता है, तो आप वहां से भी क्लोजअप ले सकते हैं। लेकिन देखें यहाँ पर चूंकि अभी चुमावन का कार्यक्रम चल रहा है लेकिन लड़के के सर पे टोपी नहीं है, मीन्स कि तिलक में टोपी नहीं दिया गया है। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम और शादी का जहाँ पे प्रोग्राम शुरू हो रहा है, जहाँ से लड़के को नहवा कर कपड़ा पहनाया जाता है, वहाँ से हम चेक करेंगे कि हमें वो ऐसा फुटेज मिल रहा है कि नहीं। तो हम आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं। अभी देखें मटकोड़ का टाइम है, थोड़ा सा और हम प्ले लाइन को आगे बढ़ाते हैं और देखें यहाँ से कपड़ा पहनाया जा रहा है लड़के को। तो चलिए हम अपने प्ले लाइन को धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ाते चल रहे हैं।
अभी कहीं पर भी ऐसा हमें क्लिप नहीं मिला है फेस टू फेस, मतलब कि आमने सामने दिखाई दे रहा हो, लड़का सामने कैमरे पर देख रहा हो, जो कि हम आसानी से उसकी इमेज को ले सकें। हाँ, बीच बीच में ये जो इमेज आप देख रहे होंगे बॉय गर्ल कपल का, तो ये लास्ट टाइम में जो वेडिंग का हम प्रोजेक्ट बनाते हैं उसका बचा हुआ रहता है, क्योंकि हम क्लोजअप को लास्ट में बनाते हैं। सबसे पहले वेडिंग के सभी के सभी डेटा में हम प्रोजेक्ट ऐड कर देते हैं, जिससे कि बीच में यह पता लगता है कि कहाँ पर क्लोजअप है, तो हम आसानी से क्लोजअप निकाल सकते हैं। तो ऐसे ही हम फॉरवर्ड करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और देख रहे हैं कि कहाँ पर लड़के का इमेज फ्रेश है। देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर भी अगर जो आप वीडियो देख रहे होंगे तो वीडियो में आपको लगता होगा बहुत फ्रेश है, लेकिन देखें तो यहाँ पे टोपी कटी हुई है, आधा शरीर है, तो ऐसा नहीं चाहिए, बिल्कुल पासपोर्ट साइज इमेज चाहिए जो कि ऐसा लगे फेस टू फेस हम है, मीन्स कि वो सामने देख रहा हो, हम भी उसकी तरफ देख रहे हो। तो ऐसे ही हम फॉरवर्ड करते हुए जा रहे हैं और ये पर-, परछावन के टाइम लगभग लगभग 99% तक क्लोजअप नहीं मिल पाता है। तो चलिए हम आगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और अपने प्ले लाइन को आगे बढ़ाते हुए जा रहे हैं। अभी भी परछावन, अब देखेंगे तो द्वार पूजा का कार्यक्रम हो रहा है यहाँ पर, लेकिन द्वार पूजा के टाइम पर भी कैमरे का एंगल कुछ ऐसा है कि लड़के का यहाँ पर इमेज हम नहीं ले पाएंगे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ाते हैं। कुछ इसमें प्रोग्राम छूटे हुए हैं, डायरेक्ट वेडिंग का, डायरेक्ट वेडिंग प्रोग्राम दिखाया जा रहा है, मीन शादी समारोह दिखाया जा रहा है, तो इसमें भी थोड़ी सी प्रॉब्लम डिस्प्ले हो रही है। खैर कोई नहीं, हम प्ले लाइन को आगे बढ़ाते जाएंगे। अगर जो ये प्रॉब्लम आपके साथ भी है तो ये वीडियो आप शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, इसमें आपको सारा का सारा सोल्यूशन मिलेगा। अभी ऐसा फील हो रहा होगा कि ये वीडियो को प्ले करके आगे की तरफ बढ़ा रहे हैं वॉच टाइम के लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको एक एक चीज़ को बारीकी से इसमें देखनी चाहिए। चलिए मैं थोड़ा सा और इसे जूम कर दे रहा हूँ और देखते हैं। तो देखें दोस्तों, तो इसके पहले हमें एक क्लिप अभी मिला था जो कि कपल का क्लोजअप था। फिर से इसे हम एक बार देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये वाली इमेज आप देख पा रहे हैं। चलिए इसे बड़ा करके मैं आपको दिखा दूं। तो इमेज तो दिख रहा है, लेकिन ये कोई फ्रेश क्लियरिटी नहीं आ रही है। यहाँ पे बिल्कुल ही क्लियरिटी नहीं है। अगर जो क्लियरिटी नहीं है तो फिर क्या कर सकते हैं, वैसे ही निकालना होगा। लेकिन और भी हम आगे की तरफ बढ़ते हुए जा रहे हैं और भी आगे चल के देख लेते हैं, कहीं तो मौजूद होगा। तो वैसे ही हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। हाँ देखें यहाँ पर थोड़ा सा, यहाँ पे थोड़ा सा हमें फ्रेश डिस्प्ले हो रहा है। तो अब यहाँ पर देखेंगे तो ये प्रोजेक्ट के अंदर ये हमारी वीडियो चली गई है, तो इस वीडियो का नाम हमें पता नहीं चल पा रहा है। तो उसके लिए दोस्तों बिन विंडो में जो हमने इंपोर्ट कराया था उसके अंतर्गत आ जाएंगे और हमें लग रहा है कि ये सबसे प्रोग्राम के अंत में है, तो सबसे नीचे चलते हैं और नीचे की तरफ से एक एक इमेज को हम प्ले करके देख लेते हैं। तो हमने इसे डबल क्लिक किया, प्रीव्यू विंडो में आ गया। इसे हल्का सा फॉरवर्ड करके चेक करेंगे, इसमें अच्छा नहीं है। दूसरे वाले क्लिप, तीसरे, ऐसे ही जितने क्लिप होंगे एक एक क्लिप को हम प्ले करके चेक करेंगे। चलिए इसे डबल क्लिक करते हैं और प्ले करके चेक कर लेते हैं।
हमें लग रहा है कि ये यही क्लिप है और इससे बेस्ट क्लिप हमें नहीं मिलने वाला है। तो देखें दोस्तों, यहाँ पे पहले से हमने तीन सीक्वेंस बना के रखा है। पहले सीक्वेंस में हमने पूरी वेडिंग का प्रोजेक्ट रखा हुआ है जिस पे हमने वर्क किया है। दूसरा एक क्लोजअप सॉन्ग्स लिया हुआ है जो कि दूसरे बॉय गर्ल कपल का है, यानी कि इसके पहले वाले जो हमने वीडियो फिल्म बनाई थी उसका है, तो ये हमें अभी चाहिए नहीं। फिर तीसरे पे आते हैं तो वो भी वही है, चूँकि हम जब भी हम वेडिंग का वीडियो बनाते हैं तो एक क्लोजअप सॉन्ग शुरू में और एक क्लोजअप सॉन्ग अंत में रखते हैं, और जहाँ पर मेमोरी की कमी पड़ जाती है तो अंत वाले को हटा देते हैं। तो अभी यहाँ पर हमें एक और सीक्वेंस लेने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट प्लस एन की प्रेस करना है। जैसे ऐसा करेंगे तो नया सीक्वेंस आ जाएगा। अब वो जो आपका क्लिप था उस क्लिप को अपने इस सीक्वेंस पर आप ऐड कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं वो कौन सा है। ये वाला है। तो चलिए इसे हमने ड्रैग किया और वन भी पर लाकर इसे ड्रॉप कर दिया। ड्रॉप करने के बाद से दोस्तों सबसे पहले हम इसकी ऑडियो हटा दे रहे हैं। ऑडियो हटाने के लिए अल्ट प्लस ए की को प्रेस करें, देखेंगे ऑडियो हमारा गायब हो चुका है। अब स्पेस की को प्रेस करेंगे और प्ले कर देंगे। जहां पर अगर जो हमें अच्छा लगेगा कि ये फ्रेम बहुत अच्छा है, मीन्स यह इमेज बहुत अच्छा है, तो वहां पे हम इस प्ले लाइन को रोक देंगे। ध्यान रहे कि जब भी लड़के का या लड़की का हम इमेज ले रहे हो तो ध्यान रहे कैमरे की तरफ दिखाई दे रहा है। अभी देख रहे होंगे कि ये कैमरे की तरफ नहीं देख रहे हैं, तो उसके लिए फिर से प्ले करते हैं और हम वेट करते हैं। अभी देखें क्लिप, तो बहुत ही शानदार क्लिप डिस्प्ले हो रहा है। अगर जो फिर भी आपको एक एक फ्रेम में प्रॉब्लम हो रही है तो एरो की की मदद से आप आगे पीछे इसे कर सकते हैं। चलिए मैंने थोड़ा थोड़ा इसे देखें पीछे कर दिया है और अभी अच्छा नहीं लग रहा है, अभी फ्रेश है। थोड़ा सा इसे मैं जूम करके आपको दिखा दूं, कुछ खास नहीं है लेकिन फिर भी बेस्ट है। अब प्ले लाइन को यहीं रखना है और क्लिप मेनू में जाना है और जाने के बाद क्रिएट अ स्टील इमेज को क्लिक कर देना है। जैसे ऐसे करेंगे तो जहां पर हमारा प्ले लाइन है, इसी प्ले लाइन के बैकग्राउंड में जो वीडियो क्लिप डिस्प्ले हो रहा है उसका एक इमेज हमारे बिन विंडो में आ जाएगा। चलिए क्लिक करते हैं। जैसे हमने क्लिक किया, देखिए स्टील 0628 यहाँ पर ऐड हो चुका है। थोड़ा सा फ्रेम को और आगे ले जाते हैं और बताते हैं इसको शॉर्टकट की मदद से कैसे करेंगे। तो हमने अपने फ्रेम को आगे बढ़ाने के लिए एरो की का मदद लिया। एरो की में लेफ्ट राइट का उपयोग करके आप आगे पीछे एक एक फ्रेम जा सकते हैं। जैसे कि ये वाली फ्रेम हमें पसंद आई। तो अगर जो आपको मेनू में नहीं जाना है, मीन्स क्लिप मेनू में जाके क्रिएट स्टील इमेज को नहीं क्लिक करना है, तो आप अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस टी प्रेस कर सकते हैं। जैसे ऐसा करेंगे ऑटोमेटिक जहां पर आपका प्ले लाइन होगा उसका एक स्टील इमेज आपके इस बिन विंडो में ऐड हो जाएगा, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं।
अब इसे आप देखना चाहते हैं यह कहाँ पर गया है तो इस पर राइट क्लिक करें और एक्सप्लोरर को क्लिक कर दें। ऑटोमेटिक यह आपको उस स्थान पर भेज देगा जहाँ पर आपने इसका इमेज लिया हुआ है, या यह वह स्थान है जहां पर आपने कंप्यूटर के अंतर्गत इडियस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते वक्त बैकअप नाम के फोल्डर को दिखाया था। मतलब पहली बार जब इडियस को इंस्टॉल करते हैं तो सबसे पहले वह बैकअप फोल्डर लेता है कि जब भी आप इसमें काम करें तो वो सब बैकअप के रूप में कहाँ जाए। तो जिस फोल्डर को आपने बताया होगा उसी फोल्डर के अंतर्गत जिस प्रोजेक्ट के अंतर्गत आप काम कर रहे हैं वहां पर यह चला जाएगा। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो चार इमेज डिस्प्ले हो रहे हैं, चूंकि दो पहले से मैंने निकाला था और दो अभी आपके सामने मैंने यहाँ पर कैप्चर किया था। अब इसे फोटोशॉप के अंतर्गत ले जाना हो तो आप चाहें तो डायरेक्ट इडियस से भी ले जा सकते हैं या फिर चाहें तो आप यहाँ से भी ले जा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं फोटोशॉप ओपन कर ले रहा हूँ। फोटोशॉप ओपन करने के लिए स्टार्ट बटन को क्लिक कीजिए और सर्च बॉक्स में टाइप कीजिए फोटो या फोटोशॉप, जितना भी आप बहुत कम टाइप करते हैं ऑटोमेटिक सर्च बॉक्स में आ जाता है और अगर जो पूरे के पूरे कैरेक्टर मैच करते हैं तो सबसे ऊपर आ जाता है। तो देखें यहाँ पे एडोब फोटोशॉप 7.0 डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए मैं इसे क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे मैंने इसे क्लिक किया तो देखें हमारा एडोब फोटोशॉप 7.0 ओपन हो रहा है। थोड़ी देर में अभी ओपन होकर हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर यह आ जाएगा। यह डिपेंड करता है कंप्यूटर की स्पीड पर कि ये कितनी देरी में ओपन होगा। तो देखें यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब आ जाते हैं हम अपने इडियस प्रोग्राम में और जो अभी अभी हमने बनाया था इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और ओपन को क्लिक कर देना है। जैसे ऐसा करते हैं तो यह ऑटोमेटिक यहाँ से ट्रांसफ़र हो जाता है फोटोशॉप के अंतर्गत। लेकिन देखें अभी एडिट में या पेंट में जा रहा है, क्योंकि हमने ये डिफ़ॉल्ट रूप में अपने फोटोशॉप को इंस्टॉल नहीं किया था तो यहाँ से प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो कोई बात नहीं, आप सीधे सीधे एक्सप्लोर किए थे वहाँ चले जाएं और इन इमेज को सेलेक्ट करके और फोटोशॉप के अंतर्गत ड्रैग एंड ड्रॉप कर लें। देखिए यहाँ पर आ चुका है। अब इन चारों फोटो में से आप सबसे पहले फोटो सेलेक्ट कर लीजिए कि कौन सा बेस्ट है, ये एरर है। अब इन दोनों में से देखते हैं तो ये वाला हमें अच्छा लग रहा है क्योंकि इसकी क्लियरिटी थोड़ी कम है, तो हम इसे क्लोज कर दे रहे हैं। क्लोज करने के बाद से दोस्तों आपको अपने फोटोशॉप के अंतर्गत टूल का उपयोग करना है, लेसो टूल। लेसो टूल को सेलेक्ट कर लेना है। इसके अंतर्गत देखेंगे तो तीन टूल उपलब्ध होते हैं, polygonal lasso tool, lasso tool और मैग्नेटिक लेसो टूल। तो आपको पॉलीगोनल लेसो टूल का उपयोग करना है। अब अगर जो बाय the way यहाँ कोई दूसरा टूल होगा तो इस पर राइट क्लिक करके आप पॉलीगोनल लेसो टूल सेलेक्ट कर लीजिए। अब आ जाइए अपने फ्रेम के अंतर्गत, मीन्स इमेज के अंतर्गत, और कंट्रोल प्लस का उपयोग करके आप इमेज को छोटा बड़ा कर लें और इसे अच्छी प्रकार से चारों तरफ से सेलेक्ट कर लें, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। फोटोशॉप आप पढ़े होंगे या सीखे होंगे तो आपको इतना आता होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं फटाफट अपने फोटो को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो ये फोटो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ।
जब फोटो को चारों तरफ से आप सेलेक्ट कर लें तो उस पर राइट क्लिक करें और फेदर को क्लिक करें और फेदर रेडियस के अंतर्गत थ्री रखें। ऑलरेडी यह डिफ़ॉल्ट रूप में फाइव रहता है, आप इसे हटाकर थ्री कर लें और ओके को क्लिक कर दें। उसके बाद अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एक्स की प्रेस करें और कंट्रोल we press कर दें, तो यह यहाँ से मूव हो जाएगा और पेस्ट करेंगे तो वापस आ जाएगा। अब यहाँ पर यह एक दूसरा लेयर तैयार हो गया। अब इसे हम कर देते हैं मिनिमाइज। सेम इसी तरह लड़की का भी चाहिए तो वापस आप जाइए और फिर लड़की का जहाँ पे क्लोजअप है उसे फाइंड कीजिए। आप चाहें तो बिन विंडो से भी फाइंड कर सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी मैंने उसकी इमेज निकाल कर रखी हुई है तो उस इमेज को मैं इंपोर्ट करा ले रहा हूँ। तो उसके लिए मैं अपने कंप्यूटर को ओपन करता हूँ और जहाँ पर भी मेरा प्रोग्राम है मैं वो पहले से रखा हुआ हूँ, मैं वहाँ से ले ले रहा हूँ। इसे मैंने फोटोशॉप के अंतर्गत इंपोर्ट करा दिया। सेम वही प्रोसेस दोहराना है दोस्तों। यहाँ पे आपको पॉलीगोनल लैसो टूल लेना है और पासपोर्ट आकार में इसे चारों तरफ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए एक बार फिर से मैं इसे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैंने बताया था दोस्तों कि उस पर राइट क्लिक करेंगे, फेदर को सेलेक्ट करेंगे, इसमें थ्री रहने देंगे, ओके कर देंगे, कंट्रोल एक्स करेंगे। अगर जो ये नहीं समझ पा रहे हैं तो एडिट मेनू में जाएं, कट को क्लिक करें, पुनः वापस एडिट मेनू में जाएं और पेस्ट को क्लिक करें। देखेंगे तो बॉय और गर्ल का दो इमेज हमने यहाँ पर सेलेक्ट करके कट कर लिया है। अब इन दोनों को एक साथ जोड़कर हम आसानी से क्लोजअप बना सकते हैं। अब हमें चाहिए बैकग्राउंड। चूंकि दोस्तों इडियस के अंतर्गत आप काम कर रहे हैं तो अभी 1920 गुणे दस अस्सी की यह स्क्रीन साइज है। सेम स्क्रीन साइज का अगर जो आपको कोई भी इमेज चाहिए तो वो इमेज की साइज होगी उन्नीस सौ बीस गुणे दस अस्सी, जो कि अभी टीवी, मोबाइल या किसी भी स्क्रीन की सबसे अच्छी रेजोल्यूशन यही चल रही है। तो उसके लिए दोस्तों मैंने पहले से तीन इमेज इंटरनेट से डाउनलोड करके रखा है। आप भी कोई बढ़िया सा बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो डी ड्राइव के अंतर्गत हम आते हैं तो यहाँ पे हमने फोटोशॉप डीएमडी फाइल नाम के अंदर तीन यहाँ पे फाइल्स रखी हुई है, जिसका नाम बॉय, कपल वन और गर्ल ऑलरेडी रखा हुआ है। आप कुछ भी रख सकते हैं, नाम से कोई मतलब नहीं है, बस आपको इमेज रखने एचडी क्वालिटी की जो अच्छे से दिखाई दे। अब इन तीनों को सिलेक्ट करें, फिर से इसे ड्रैग करें और फोटोशॉप के आइकन पर लाएं, फोटोशॉप ओपन हो जाएगा। इसके अंतर्गत लाकर इसे छोड़ दें। जैसे इसे छोड़ेंगे तीनों के तीनों यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगे। तो चलिए दो फोटो को हम मिनिमाइज करते रहें। जैसे मिनिमाइज करेंगे ये इसी के अंदर नीचे की तरफ मिनिमाइज रहेगा। अब यहाँ पर बॉय वाला जो इमेज है इसे सेलेक्ट करें और इसे मूव कर लें किसी एक वॉलपेपर पर, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। क्योंकि ये जो वॉलपेपर आप देख रहे हैं इसकी साइज ऑलरेडी उन्नीस सौ बीस गुणे दस अस्सी है।
आप इसे देख सकते हैं कभी भी या जब भी आप बनाइएगा इसकी साइज 1920 गुणे दस अस्सी ही रखिएगा। अब इस फोटो को आपको सेलेक्ट करना है, तो ऑलरेडी देखिए यही फोटो सेलेक्ट है क्योंकि यही मूव हो रहा है। जब मूव हो रहा हो तो आप एडिट मेनू में जाइए और फ्री ट्रांसफॉर्म को क्लिक कर दीजिए। चूंकि यहीं पर देखिए इसका शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस टी। चूंकि मैं शॉर्टकट से ही काम करता हूं, मेनू से काम नहीं करता हूं, लेकिन फिर भी आपके लिए मेनू में जा रहा हूं ताकि ये सभी के सभी ऑप्शंस याद रहें। तो चलिए फ्री ट्रांसफॉर्म को हमने क्लिक कर दिया, लेकिन अगली बार हम ध्यान रखेंगे कि इसका शॉर्टकट कंट्रोल प्लस टी होता है। चलिए इसे क्लिक कर देते हैं। जैसे इसे क्लिक करेंगे देखिए इमेज के चारों तरफ एक बॉक्स तैयार हो गया है, रेक्टेंगल बॉक्स डिस्प्ले हो रहा है। अब यहाँ पर आप शिफ्ट बटन प्रेस करके रखें और किसी भी कॉर्नर से इमेज की साइज को इंक्रीज करें, मीन्स इसे बढ़ाएं। अगर जो कॉर्नर से आप नहीं बढ़ाते हैं तो यह रेशियो में इमेज बढ़ेगा नहीं। हमेशा इमेज को रेशियो में ही बढ़ाया जाता है, मतलब कि लंबाई और चौड़ाई एक समान बढ़े और घटे। तो अब थोड़ा बहुत बड़ा हो गया तो इसे हम एडजस्ट करेंगे सेंटर में। ध्यान रहे ऊपर की तरफ से लगभग लगभग आधे एक इंच की दूरी को हम छोड़ देंगे और लेफ्ट एंड राइट दोनों तरफ बराबर छोड़ेंगे। तो देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है बराबर बराबर और ऊपर की तरफ एक इंच मानकर चलते हैं और हमने एंटर कर दिया। ये इमेज हमारा सेट हो गया। अब इमेज को थोड़ा सा फिल्टर करना है तो इमेज मेनू में जाएं, एडजस्टमेंट में जाएं और यहाँ पे सेलेक्टिव कलर। ज़्यादा यहाँ पे देखिए वीडियो क्लिप की ये इमेज है, ज़्यादा फिल्टर नहीं हो पाएगी, ज़्यादा फिनिश नहीं हो पाएगा। और ज़्यादा फिनिश करना हो तो आपको इसको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। एक दिन में आपको दो से तीन कैसेट बनाने हैं, कम से कम दो ही बनाने हैं, तो बहुत फास्ट वे में आपको काम करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर हम थोड़े से कलर करेक्शन कर लेते हैं। तो हमने यहाँ से रेड को थोड़ा कम किया और यहाँ से थोड़ा सा येलो कम कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा फर्क इमेज पे दिखाई देगा जब आप काम करेंगे बारीकी से। नेचुरल्स जो ये डॉट डॉट है देखेंगे अभी यहाँ से कम होता हुआ नजर आएगा आपको। आप देख पा रहे हैं? अगर जो आप नहीं देख पा रहे हैं तो अब ये आपके समझ की बात नहीं है, इसको ध्यान से देखने और समझने की ज़रूरत है, तभी ये समझ में आएगी। थोड़ा सा मैं और इसमें से कम कर दे रहा हूँ, मैग्नेटा को, येलो को और यहाँ से ब्लैक को। फिर से थोड़ा सा येलो सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से कम कर लेते हैं नेचुरल्स। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ से ब्रश टूल को सेलेक्ट कर लेना है, ऑपेसिटी बारह रखना है और फ्लो चौदह रखना है। आप कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। कहीं पर भी जहाँ पे फ्रेश पॉइंट हो अल्ट की प्रेस करके रखें और उसे क्लिक कर दें। जैसे क्लिक करेंगे उसी तरह का कलर हमारे कलर बॉक्स में आ जाएगा। अब यहाँ पे हल्का हल्का रब कर लें। रब मतलब रगड़ने से मतलब है, हल्का हल्का रब करेंगे तो सेम कलर जो इसमें ऑपिसिटी के अंतर्गत आया हुआ था वही यहाँ पे फ्लो होगा, उसके ऊपर लेप होगा। तो हल्का हल्का लेप कर लें, चारों तरफ देखें कहाँ पर कलर कम पड़ रहा है, थोड़ा सा फ्रेश कर लें मीन्स। उसके बाद फिल्टर में जाएं और फिल्टर में जाने के बाद यहाँ नॉइज़ के अंतर्गत आपको मिलेगा जेपीजी क्लीनअप, इसे क्लिक कर दें। ध्यान रहे दोस्तों कि अगर जो फोटोशॉप अभी अभी आपने इंस्टॉल किया है या फिर सीखे नहीं है तो ये आपके कंप्यूटर या फिर फोटोशॉप में नहीं होगा, इसे अलग से परचेज करना होता है, क्योंकि ये कॉपी पेस्ट एक फिल्टर होता है जो कि आसानी से आपके फ़ोटो को एक मिनट में क्लियर कर देता है। चलिए आपको दिखाते हैं। देखें यहाँ पे स्मूथनेस टेन है, मैं यहाँ पे ट्वेल्व थर्टी या फोर्टी कर देता हूँ और ये ओके। देखेंगे दो से पाँच सेकेंड में फ़ोटो थोड़ा सा फिल्टर हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा। अब इमेज में आए और एडजस्टमेंट के अंतर्गत ब्राइटनेस और कंट्रास्ट को क्लिक कर दें और यहाँ से एडजस्ट कर लें इमेज की क्वालिटी को। आप देख रहे होंगे कि इमेज में काफ़ी परिवर्तन नज़र आ रहा होगा, जैसा इमेज था कुछ उस तरह का अभी नहीं डिस्प्ले हो रहा है, कुछ फ्रेश नज़र आ रहा है। अगर जो फिर भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो एडजस्टमेंट में आके सेलेक्टिव कलर के अंतर्गत फिर से इस फोटो में आप अपनी इच्छा अनुसार करेक्शन कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है आप पर और ये आपके अनुभव पर। तो लगभग लगभग मेरी इमेज यह तैयार हो चुकी है। अब इसे सेव करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस एस, मैंने बताया था दोस्तों आपको कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा शॉर्टकट की का उपयोग करता हूं। चलिए मैं इसे हटा देता हूं, आपको मेनू के माध्यम से बताता हूं। तो फाइल मेनू में जाएं और सेव एज, देखें इसका शॉर्टकट है shift plus control plus S, इसे क्लिक कर दें। जैसे इसे क्लिक करेंगे सेव एज का एक विंडो आ जाएगा। अब यहाँ पे डेस्कटॉप को क्लिक करेंगे और इसका नाम रख देंगे बॉय और फॉर्मेट के अंतर्गत जेपीजी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे डेस्कटॉप सेलेक्ट रखेंगे और सेव को क्लिक कर देंगे और ओके, ये हमारे बॉय की इमेज सेव हो चुकी। सेम यही प्रक्रिया दोस्तों गर्ल के साथ भी करना है, तो चलिए इसे हम कर लेते हैं मिनिमाइज। दूसरा कोई भी इमेज जो कि हमने तीन इमेज लाया था, दो को मिनिमाइज किया था, एक पर अभी हमने कार्य किया था, तो दूसरा कोई भी एक इमेज हम यहाँ पर मैक्सिमाइज कर लेंगे और फिर गर्ल वाले इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद से फिर से हमने बताया था फ्री ट्रांसफॉर्म का उपयोग करेंगे, तो कंट्रोल टी, ऐसा नहीं करना चाहते तो एडिट मेनू में जाएंगे, यहाँ कॉर्नर से हम इसे छोटा और बड़ा कर लेंगे। ध्यान रहे हमेशा कॉर्नर से करेंगे रेशियो के अकॉर्डिंग, तो इसे हम सेंटर में सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद से इमेज मेनू में जाएंगे, एडजस्टमेंट में जाएंगे, सेलेक्टिव कलर में जाएंगे और यहाँ से कलर करेक्शन कर लेंगे। अब ये डिपेंड करता है दोस्तों आपके अनुभव पर कि आप इसमें कितना माहिर हैं। एक ही समय में पूरा का पूरा कम नहीं कर देंगे, हल्का हल्का कम करेंगे। जैसे पेंसिल से लिखी हुई चीज़ों को हम इरेजर से रब करते हैं हल्का हल्का, नहीं तो काफ़ी फट जाती है। सेम उसी तरह प्रोसीजर यहाँ पर भी आपको दोहराना है। बहुत हल्के हल्के ये प्रक्रिया पाँच बार दस बार आप जितनी बार चाहें फ़ोटो को क्लियर करने के लिए कर सकते हैं। अगर जो फोटो में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही हो तो आप ब्रश का उपयोग ना करें, लेकिन यहाँ पर मैं हल्के से ब्रश का उपयोग कर ले रहा हूँ ताकि चारों तरफ क्लियरली इमेज हो जाए।
ये रब करने का प्रोसीजर भी आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको आएगा। ध्यान रहे जहाँ पर भी बॉडी का कोई भी पार्ट डिस्प्ले हो रहा हो वहाँ पर आपको रब कर लेना है। ध्यान रहे कि उसी से सिमिलर कलर के अकॉर्डिंग, ये नहीं किसी कहीं से उठाए और कुछ भी रब कर दिए। उसके बाद फिल्टर में जाएंगे, नॉइज में जाएंगे, जेपीजी क्लीनअप और यहाँ पे 140 ओके, देखेंगे कुछ फिल्टर हो जाएगा। उसके बाद इमेज में जाके एडजस्टमेंट और ब्राइटनेस कंट्रास्ट को सेलेक्ट करके अपनी इच्छा अनुसार इसे सेट कर लेंगे। वैसे येलो टोन बहुत ज़्यादा है, येलो टोन से मतलब है येलो कलर बहुत ज़्यादा है, तो खैर कोई बात नहीं, उतना एडजस्टमेंट भी की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ कंट्रोल शिफ्ट एस मैंने बताया था सेव एज का है ये शॉर्टकट की, तो यहाँ पे डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे, इसका नाम दे देंगे हम गर्ल, और फॉर्मेट के अंदर हमने बताया था जेपीजी, तो यहाँ पे टैब की को प्रेस करेंगे, जे बटन से प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक जेपीजी आ जाएगा और सेव को क्लिक कर देंगे, ओके। अब यहाँ से फिर से इसे हम कर लेते हैं रीस्टोर, और गर्ल वाला जो ओरिजिनल इमेज था इसे हम हटा दे रहे हैं। अब हमारे पास जितने भी इमेज इसमें बैकग्राउंड या फोटो के रूप में है उन्हें हम मैक्सिमाइज करके रीस्टोर कर लेंगे ताकि एक स्क्रीन पर यह दिखाई देते रहे। अब बचा हमारे पास एक कपल का बैकग्राउंड, तो इसे भी नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेंगे और गर्ल वाले इमेज को और बॉय वाले इमेज को भी इस पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे और फिर इन्हें एडजस्ट कर लेंगे, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दोनों को एक साथ एडजस्ट करने पर यह डिस्प्ले हो रहा है कि यहाँ पर ब्राइटनेस की थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो चलिए इसे हम सही कर लेते हैं। इमेज में चलेंगे, एडजस्टमेंट और ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट के अंतर्गत आकर यहाँ पे कंट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा देंगे। अब फिर से कंट्रोल शिफ्ट एस तैयार हो गया है कपल का इमेज, नाम रहने देंगे, टाइप करेंगे, जे की प्रेस करेंगे, जेपीजी आ गया, सेव को क्लिक कर देंगे और ओके। फोटोशॉप को क्लोज कर देंगे, पूरा का पूरा इमेज क्लोज कर देंगे, इस विंडो को भी। अब ध्यान रहे दोस्तों कि यहाँ पर जब हमने इडियस के अंतर्गत ये इमेज निकाला हुआ था तो यहाँ पर ही तो यहीं पर ही इमेज को इंपोर्ट करके नहीं करेंगे, हमें नए सीक्वेंस पर काम करना है। मीन्स सॉफ्टवेयर को क्लोज करेंगे और फिर से ओपन करेंगे। तो यहाँ फाइल को क्लिक करेंगे और एग्जिट प्रोजेक्ट को क्लिक कर देंगे और यहाँ कर देंगे नो, यानी कि जो भी हमने कार्य किया उसकी कोई भी हमें सेव सेटिंग नहीं चाहिए। अब यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट को क्लिक करेंगे और जो जैसा है वैसा ही रहने देंगे और ओके को क्लिक कर देंगे। जैसे ओके क्लिक करेंगे हमारा इडियस सॉफ्टवेयर ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इससे पहले मैं आपको दिखा दूं तो मैंने विंडो की को प्रेस किया, या आप चाहें तो स्टार्ट बटन को भी क्लिक कर सकते हैं स्टार्ट मेनू ओपन करने के लिए। यहाँ पर मैंने कंप्यूटर को क्लिक किया, डी के अंतर्गत गए और यहाँ पे वेडिंग प्रोजेक्ट डेटा के अंतर्गत रिप्लेस फुटेज नाम का एक फोल्डर होता है, जहाँ पर हम अपने बॉय गर्ल कपल के इमेज को यहीं पे मैनिपुलेट करते हैं, मतलब वीडियो की क्लिप तैयार करते हैं। तो देखें यहाँ पे बॉय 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 मीन्स यहाँ पे इसका नाम है B zero one, B zero two, B zero three. उसके बाद कपल का C zero one, C zero two, C zero three, ऐसा यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो कपल का सात होता है और गर्ल का भी सात होता है और बॉय का तीन होता है। यह डिपेंड करता है आपके कौन से वर्जन का सॉफ्टवेयर है, तो उसी के अकॉर्डिंग यह डिस्प्ले होता है, कम और ये ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पर देखेंगे तो कोई और है, चलिए एक प्ले करके दिखाता हूँ मैं जी जीरो वन मतलब गर्ल को। देखें ये लड़की कोई और है, ऐसे ही कपल को भी मैं आपको दिखा देता हूँ सी जीरो वन और फिर से मैं बी जीरो वन। यहीं पर हमें उस वीडियो क्लिप को तैयार करना है। चलिए इसे करते हैं मिनिमाइज। अब बिन विंडो के अंतर्गत राइट क्लिक करेंगे और ऐड फाइल को क्लिक कर देंगे और यहाँ पर बॉय कंट्रोल दबा के कपल और गर्ल को क्लिक कर लेंगे और ओपन को क्लिक कर देंगे। तीनों इमेज यहाँ पर इंपोर्ट हो चुके हैं। अब बॉय वाले इमेज को क्लिक करेंगे, मीन्स सेलेक्ट करेंगे और इसे मास्टर पर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। वन बी जो होता है मास्टर होता है, तो यहाँ पर लाके इसे ड्रॉप कर देंगे। अब इसे सेलेक्ट रखेंगे, अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से अल्ट प्लस you की प्रेस करेंगे। जैसे ऐसा करते हैं तो ड्यूरेशन का एक छोटा सा विंडो आ जाता है। अगर जो ऐसा आप नहीं चाहते हैं तो इस पर राइट क्लिक करें और इसमें ढूंढे ड्यूरेशन कहाँ है। तो देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है ड्यूरेशन, जिसका शॉर्टकट है अल्ट प्लस यू. अब राइट क्लिक करेंगे, मेनू आएगा, फिर ड्यूरेशन को क्लिक करेंगे, प्रक्रिया लंबी हो जाएगी। क्योंकि इस वीडियो में प्रक्रिया आपको यह लंबी नजर आ रही होगी, लेकिन जब आप सीख जाएंगे तो यह प्रक्रिया बहुत ही आसान नजर आएगी। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए ड्यूरेशन के अंतर्गत यहाँ पर काउंट करें डिजिट की संख्या, तो देखें दो, चार, छः और आठ। तो यहाँ पर हमें बारह सेकेंड रखना है। तो सबसे पहले होता है घंटा, मिनट, सेकेंड और फिर होता है नैनो सेकेंड या फ्रेम सेकेंड। तो इसे हम टाइप करेंगे डबल जीरो, तो ये हमारा घंटा हो गया जीरो घंटा जीरो मिनट। अब हमें चाहिए सेकेंड, तो बारह टाइप करेंगे सेकेंड और नैनो सेकेंड जीरो जीरो, तो ये ऑटोमेटिक हमारा बारह सेकेंड का यह क्लिप तैयार हो जाएगा। यहाँ ओके को क्लिक कर देंगे, देखिए बारह सेकेंड के लिए रेडी हो गया। अब प्ले लाइन को शुरू में रखेंगे और आई की को प्रेस करेंगे मार्किंग के लिए और इंड की को प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारा प्ले लाइन अंत में आ जाएगा और यहाँ पर ओ की को प्रेस कर देंगे मार्क आउट के लिए। होम की प्रेस करेंगे, कर्सर हमारा शुरू में चला जाएगा, मीन्स प्ले लाइन। अब यहाँ पर एफ इलेवन की को प्रेस करेंगे, जैसे ऐसा करेंगे तो प्रिंट टू फाइल का एक छोटा सा विंडो आ जाएगा, जहां पर आपको सेलेक्ट करना है H point two six four slash A B C जो कि यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। इसे सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको क्लिक करना है H point two six four slash A B C और यहाँ पर एक्सपोर्ट को क्लिक कर देना है। लेकिन इससे पहले ध्यान रखेंगे कि export between in and out पर चेक मार्क लगा है कि नहीं। यदि चेक मार्क नहीं लगा होगा तो आपके सामने नई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। ध्यान रहे इसे चेक मार्क ऑन करके रखेंगे। एक्सपोर्ट को क्लिक करेंगे। अब सीधे हमको जाना है कंप्यूटर के अंतर्गत डी में और डी के अंतर्गत जाना है वेडिंग प्रोजेक्ट डेटा और यहाँ पर हमें फाइंड करना है रिप्लेस फुटेज MP4। इसे ओपन करना है। अब ध्यान देना है कि हमारा इमेज बॉय का है, गर्ल का है या कपल का है। यदि बॉय का है तो बी जीरो वन को सिलेक्ट करेंगे और सेव को क्लिक कर देंगे और यहाँ पे कंफर्म सेव एज के अंतर्गत आए हुए विंडो को यस को क्लिक कर देंगे। जैसा ऐसा करेंगे तो यह रेंडर या एक्सपोर्ट होना प्रारंभ हो जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो इसे एक्सपोर्ट होने तक इंतजार करेंगे। जब बॉय का एक क्लिप फ्यूज हो जाए, मीन्स एक्सपोर्ट हो जाए, तो एक बार आप वापस जाके जहाँ पर हमने रिप्लेस फुटेज बताया था आकर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर यह चेंज हो चुका है। B zero one double click करके हम आपको दिखा दे रहे हैं। देखिए टोटल 12 सेकंड का क्लिप यहाँ पर तैयार हो गया। इसे हम क्विट कर देते हैं। ऐसे ही आपको B zero two, B zero three, B zero two, B zero three भी एक्सपोर्ट करानी होगी, लेकिन ये प्रक्रिया बहुत नॉर्मल है। अभी मैं आपको बहुत कम समय में एक मैजिक की की मदद से सिखाऊंगा, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। अब ऐसे ही सी जीरो वन और जी जीरो वन को करना है, तो चलिए इसे करते हैं मिनिमाइज। वापस बिन विंडो में आएंगे, कपल वाला जो हमारा इमेज था उसे सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कर लेंगे, मीन्स कॉपी कर लेंगे और अपने इस टाइमलाइन पर आकर बॉय वाला जो हमारा क्लिप था या इमेज था इसे सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल प्लस are की प्रेस कर देंगे। ऑटोमेटिक यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा विथ टाइम सेटिंग। मतलब जो हमने टाइम सेट किया था 12 सेकंड का, उसके साथ ये टाइम सेट होने के साथ साथ ऑटोमेटिक यहाँ रिप्लेस भी हो जाएगा। तो ये बहुत ही आसान है जो आपके समय को बचा देगा। पुनः आपको एफ इलेवन की प्रेस करना है और जैसे ही आपने एक बार यूज किया होगा तो वो रिसेंटली यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। तो देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है H point two six four A B C. इसे सेलेक्ट रखें और एक्सपोर्ट को क्लिक कर दें। अब ये ध्यान रहे कपल है तो यहाँ पे सी जीरो वन को सिलेक्ट रखेंगे और शेप को क्लिक कर देंगे और यस कर देंगे। सेम यही प्रक्रिया जो अभी हमने आपको कपल के साथ बनाई है वही प्रक्रिया आपको गर्ल के साथ भी करनी है। जैसे यह एक्सपोर्ट हो जाएगा गर्ल को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे, मीन्स कॉपी हो जाएगा। यहाँ पर मीन्स टाइमलाइन पर आकर कपल वन कॉपी नाम का जो इमेज है इसे सिलेक्ट करके कंट्रोल are कर देंगे, यह रिप्लेस हो जाएगा। उसके बाद एफ इलेवन की प्रेस करेंगे। चलिए डायरेक्ट दिखा देते हैं। सेलेक्ट किया, देन कंट्रोल सी, इसे सेलेक्ट किया, कंट्रोल आर, F eleven की प्रेस करेंगे, H point two six four A B C को सेलेक्ट रखेंगे, एक्सपोर्ट को क्लिक कर देंगे और जी जीरो वन को सेलेक्ट करके सेव एस कर देंगे और यह यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाएगा। चलिए फिर से आपको रिप्लेस फुटेज में चल के दिखाते हैं। तो देखेंगे यहाँ पे तो सी जीरो वन कंप्लीट रूप से कपल रूप में चेंज हो गया है जिसमें हम चाहते थे। प्ले करके चेक कर लेते हैं। अब ऐसे ही जी ज़ीरो वन को हम चेक करेंगे तो अभी नहीं चेंज हुआ है। अभी देखें यहाँ पर जैसे एक्सपोर्ट हुआ ये चेंज हो चुका। अब ये इमेज को हम यहीं पर, अब इस विंडो को हम यहीं पर रहने देते हैं। देखें इतना सारा फाइल आपको डिस्प्ले हो रहा है, लगभग लगभग सैंतीस आइटम्स। अब ये पाँच सेकंड के अंतर्गत सभी के सभी कैसे डिलीट और कैसे चेंज कर दें ये देख लीजिए। उसके लिए हमने अलग से एक प्रोग्राम बनाकर रखा हुआ है अपने कंप्यूटर के अंतर्गत, डी ड्राइव के अंतर्गत एच डी रीनेमर, जो कि बहुत ही फास्ट है। इसमें स्टेप्स हैं, जैसे फर्स्ट स्टेप को मैं डबल क्लिक करूंगा, ये जो अलग की फाइलें थी जिनका हमें अभी उपयोग नहीं था वो ऑटोमेटिक देखिए सभी की सभी फाइलें डिलीट हो गई। ये वही फाइलें डिस्प्ले हो रही हैं जो अभी हमने एक्सपोर्ट कराया था। अब इन्हीं का हमको अलग अलग कॉपी तैयार करना है, जैसे B zero two, B zero three, C zero one का C zero two, C zero three, ऐसे ही जी वन का G zero two, G zero three, ऐसे ही जितना आप चाहते हैं उतना। तो उसके लिए सेकेंड स्टेप है, देखिएगा मैं क्लिक कर रहा हूँ कितना जल्दी हो जाएगा। मैंने इसे डबल क्लिक किया, अब रिप्लेस फुटेज को बड़ा कर रहे हैं, देखिए लगभग लगभग पाँच सेकेंड में ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे तैयार हो गया। वीडियो में कोई कट नहीं है, कोई पॉज नहीं है, ये मात्र पाँच सेकेंड में आप आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे कर देते हैं क्लोज और इसे कर लेते हैं बैक। बैक करने के बाद एक बार हम इसे कॉपी कर ले रहे हैं रिप्लेस फुटेज को। भविष्य में जब भी हमें कास्टिंग वगैरह बनाने की आवश्यकता होती है तो हमें ये ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए सबसे पहले इसे कॉपी कर लें और जहां पर हमारा प्रोग्राम है वहां पर ले जाकर इसे रख दें। जैसे हिंदू वन, मैंने यहाँ पर लाकर इसे पेस्ट कर दिया। अब अगर जो गलती से मैं दूसरे वेडिंग का प्रोग्राम बनाऊंगा और मैं भूल जाऊंगा तो यहाँ से मैं कॉपी पेस्ट करके यूज कर सकता हूँ। अगर जो ये जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं इसी के लिए स्पेशल एक वीडियो आपको बना के दिखाऊंगा कि इस, ये क्या मतलब है, इससे कैसे भविष्य में हम अपना टाइम बचा सकते हैं। तो चलिए हम इसे कर लेते हैं बैक और इस प्रोग्राम से हो जाते हैं हम एग्जिट और इसे कर देते हैं नो। अब हमारा जो प्रोग्राम था उसे ओपन कर लेते हैं। हमने डबल क्लिक किया, अब देखें तो हमारा प्रोग्राम अभी थोड़ी देर में यहाँ पर रन होकर आ जाएगा और हर जगह जहाँ पर भी boy and boy girl couple का इमेज जो दूसरा आ रहा था अब सेम टू सेम ये आने लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा खुलने में वक्त लग रहा है तो थोड़ा सा हम वेट करते हैं। चलिए थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ा कर देखते हैं। देखें आप देख रहे होंगे कि सभी जगह यह चेंज हो चुका है। चूंकि इसके पहले हमने दिखाया था वो दूसरे का दिखा रहा था या डिस्प्ले पर दिख रहा था, तो लास्ट टाइम का जो भी हम वेडिंग बनाते हैं वो डिस्प्ले होता है। तो ये कंप्लीट रूप से अब तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपने सीखा है कि इडियस के अंतर्गत किसी भी वीडियो क्लिप से हम किसी भी इमेज या किसी भी फ्रेम पर इमेज को कैसे निकालें और पुनः उससे हम क्लोजअप कैसे तैयार करें और उसे इडियस में कैसे इंपोर्ट करके उसे फ्यूज कराएं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से बताइएगा और वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपको ऐसे ही नए ट्रिक्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।